दोस्तों, क्या आप सारी उम्र जवान बने रहना चाहते हैं? घुटनों में गैप आ गया है आपके, घुटनों का ग्रीस कम हो गया है या फिर जोड़ों में दर्द बना रहता है, तो इन सभी प्रॉब्लम्स का हम आपके लिए एक सिंपल सा इलाज लेकर आए हैं इस वीडियो में। शायद आपको ये इलाज अपने घर में ही बहुत ही आसानी से मिल जाए। तो चलिए देर ना करते हुए आपको बताते हैं इन सभी प्रॉब्लम से आपने कैसे छुटकारा पाना है। दोस्तों, हम अनेक समस्याओं को अपनी दूर करने के लिए अनेक जड़ी बूटियों का सहारा लेते हैं। पहले के ज़माने में भी ayurvedic जड़ी बूटियों का उपयोग काफ़ी किया जाता था। कई बीमारियों को दूर करने के लिए जड़ी बूटियों से ही अपनी सेहत सुधारी जाती थी। समय के साथ साथ साइंस में भी बदलाव हुआ। जो साइंस में बदलाव हुआ तो हम अपनी जड़ी बूटियों को भूलने लगे, लेकिन आज समय दोबारा से वही आ रहा है जिसमें हम जान गए हैं कि पुरानी जड़ी बूटियों का यानी ayurvedic जड़ी बूटियों का हमारे लिए क्या महत्व है। दोस्तों, कई बार तो हम जड़ी बूटियों का सेवन करके बिना दवाई लिए ही बीमारियों से छुटकारा पा लेते हैं। और वो छुटकारा कैसे पाते हैं? जब हमें जानकारी होती है उस जड़ी बूटी के बारे में और कौन सी जड़ी बूटी हमें किस बीमारी में लेनी है, तभी हमें फ़ायदा मिलता है। दोस्तों, आज इस वीडियो में जिस जड़ी बूटी के बारे में हम बात कर रहे हैं वो बूटी है giloy की। giloy को आप भली भांति जानते होंगे, सभी अपने घरों में भी लगा कर रखते हैं। पहले ज़्यादातर लोगों को giloy के बारे में नहीं पता था, लेकिन जब से हमारी लाइफ में कोरोना नाम की चीज़ आई है तब से giloy के फ़ायदे सभी को पता लगने लगे हैं। दोस्तों, भले ही कई लोग इसके बारे में नहीं जानते हों, लेकिन giloy के फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं, जो हम आपको इस वीडियो में आज आपको बताएंगे और कैसे सेवन करना है वो भी आपको बताएंगे, किस विधि से कितने दिन सेवन करना है वो सब आज इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। दोस्तों, जो giloy होती है वो एक बेल होती है, ये बहुत ज़्यादा बढ़ती है। जैसे कि जहाँ भी आप लगा दें, अपने पार्क में लगा दें, खेतों में लगा दें, तो ये फटाफट से बढ़ती चली जाती है। पहाड़ों की चट्टानों पर भी ये पाई जाती है। इसकी तासीर गर्म होती है, जिसके कारण ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत बढ़िया होती है। इसके जो फल आते हैं ना, वो मटर के बीज जैसे होते हैं। आपने देखा होगा जब giloy की बेल पक जाती है तो इस पर फल लगने लगते हैं, वो मटर के जितने होते हैं। इन्हीं का आपने सेवन करना है। वैसे तो आप giloy का किसी भी रूप में सेवन कर सकते हैं, इसके पत्ते खा सकते हैं, इसका तना खा सकते हैं या फिर इसका काढ़ा बना कर ले सकते हैं। जैसे भी आप खाते हैं giloy को बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देते हैं। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि इसके फल खाने से आपको क्या फ़ायदा मिलेगा। इसका जो तना होता है वो हरा और देखने में किसी रस्सी से कम नहीं लगता। गर्मी के दिनों में इस पर छोटे पीले फूल लग जाते हैं, जो नर पौधे में गुच्छे के रूप में और मादा में अकेले अकेले मौजूद होता है। यही कारण है कि नर और मादा के रूप में giloy की पहचान इसके फूलों को देखकर की जाती है कि कौन सी बेल नर है और कौन सी मादा।
giloy की जो पत्तियां होती हैं वो प्रोटीन से भरपूर होती हैं, कैल्शियम होता है इनमें, फास्फोरस काफ़ी मात्रा में पाया जाता है, इसलिए giloy के पत्ते भी काफ़ी फ़ायदे करती हैं। giloy का जो वैज्ञानिक नाम है वो टीनोस्पोरा कार्डियोफोलिया है। इसकी बेल कई बीमारियों को अकेले ही ठीक करने की क्षमता रखती है, इसलिए इसे हम अमृता के नाम से भी जानते हैं। इसकी सबसे ज़्यादा खास बात ये है कि जिस पेड़ पर भी ये लिपट जाती है उसी के गुण अपने में ले लेती है। जैसे कि यदि ये नीम के पेड़ पर चढ़ जाती है तो नीम के गुण इसमें ऑलरेडी आ जाते हैं, इसके भी गुण होते हैं और नीम के पेड़ के भी गुण हो जाते हैं। तो बेहतर यही रहेगा कि आप यदि नीम की पेड़ पर चढ़ी बेल को यूज़ करते हैं, उसके फल को यूज़ करते हैं, तो ये बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देते हैं। तो चलिए आपको बताते हैं कि आपको किन किन बीमारियों में इसको खाना है और कैसे खाना है। दोस्तों, यदि आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है, इम्यूनिटी को बढ़ाना चाहते हैं, बार-बार बीमार पड़ते रहते हैं, थोड़ी सी सर्दी लगी या गर्मी लगी तो आप बीमार पड़ जाते हैं, बुखार हो जाता है आपको, तब आपने giloy का सेवन करना है। जैसे कि मैंने पहले आपको बताया, giloy का आप किसी भी रूप में सेवन कर सकते हैं। इसका काढ़ा बनाकर ले सकते हैं, पत्तों का सेवन कर सकते हैं, या फिर इसकी डंडियाँ तोड़कर इसका काढ़ा बना लें तो आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। और अगर इस पर जो फल लगते हैं उनका सेवन करते हैं तो वो भी काफ़ी आपको हेल्प करेगा इम्यूनिटी को बढ़ाने में। इसके बीजों को तोड़कर बस आप सीधा ही खा लें धोकर। आपकी इम्यूनिटी अगर कमज़ोर है तो वो सही होने लगेगी। आपने पाँच सात दिन इसका सेवन ज़रूर करना है, आप देखेंगे कि आपकी इम्यूनिटी कैसे ठीक होती चली जाएगी। दोस्तों, यदि आपको कोई भी क्रॉनिक फीवर हो जाता है, बुखार कोई भी ले लें, या डेंगू हो गया है, या फिर कोरोना ही ले लें, तब आपने इसका ज़रूर सेवन करना है। इसके तने और पत्तियों का इस्तेमाल करके आप अपने बुखार को सही कर सकते हैं। बिना दवाई के इस बेल ने काफ़ी लोगों को सही किया है। मलेरिया को भी ये सही करता है। यहाँ तक कि दोस्तों, यदि आपको कफ है, पुरानी खांसी है, तब भी आप इसके पत्तों का काढ़ा बना सकते हैं या बेल का या डंडियों का इसके तोड़कर इसका काढ़ा बना सकते हैं। बहुत ही आपको फ़ायदा मिलेगा। काढ़ा बनाकर दोस्तों आप उसमें शहद डालकर ले सकते हैं बुखार में, तो आपका बुखार सही होने लगेगा। तीन दिन के प्रयोग से आपका बुखार सही होने लगेगा। पाचन शक्ति आपने बढ़ानी है, यानी आपकी पाचन संबंधी कोई भी प्रॉब्लम है, डायरिया है या दस्त हो रहे हैं या उल्टी आ रही है, तब आपने इसके रस का सेवन करना है। जूस बनाकर ले सकते हैं इसका या फिर काढ़ा ले सकते हैं। आपकी पाचन शक्ति बढ़ जाएगी इसके प्रयोग से। दोस्तों, डायबिटीज़ को कंट्रोल करने के लिए भी आप giloy का सेवन कर सकते हैं, क्योंकि इसमें एंटी हाइपरग्लाइसेमिक यानी कि ब्लड शुगर को कम करने वाले प्रभाव को फ़ायदेमंद माना जाता है।
यही कारण है कि ये शरीर में इंसुलिन की सक्रियता को बढ़ाकर ब्लड शुगर को कंट्रोल में करता है। इसलिए डायबिटीज़ पर्सन को ज़रूर इसका सेवन करना चाहिए। अस्थमा की समस्या में भी आप इसका काढ़ा बनाकर ले सकते हैं। जिन लोगों को सांस से संबंधी प्रॉब्लम है, छाती रुक जाती है, तब आप इसके जूस में शहद मिलाकर ले सकते हैं। दो दिन के प्रयोग से आपके अस्थमा में आपको आराम मिलेगा। गठिया की समस्या रहती है आपको, जोड़ों में दर्द रहता है, तब भी आपने इसके काढ़े का सेवन करना है या फिर इसके फलों को ऐसे ही खा सकते हैं। गठिया में काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। आँखों से जुड़ी कोई भी समस्या है तब आप इसका सेवन कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया फ़ायदे देगा। बवासीर में भी आप इसका रस सेवन कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया असर दिखाता है। दोस्तों, बवासीर में आप इसके पौधे के तने को दूध या पानी के साथ मिलाकर सेवन कर सकते हैं। इसके सेवन से बवासीर में होने वाले रक्तस्राव या कब्ज से छुटकारा पाया जा सकता है। इसलिए आप इसके काढ़े का या फिर इसके फलों का ज़रूर सेवन करें। आपको बॉडी में कहीं पर भी सूजन रहती है तब भी आप इसके फलों का सेवन कर सकते हैं। सूजन को राहत दिलाने में जो giloy होती है काफ़ी हेल्प करती है। यदि आपके चेहरे पर बुढ़ापा आ गया है या बढ़ती उम्र के प्रभाव आपको दिखाई देने लगे हैं, झुर्रियाँ आ गई हैं, तब आप इसका सेवन कर सकते हैं। इसका पेस्ट बनाकर भी आप अपने चेहरे पर लगा सकते हैं या फिर फलों का सेवन कर सकते हैं या फिर जैसे मैंने बताया आप इसका जूस बना सकते हैं या फिर काढ़ा बनाकर ले सकते हैं। हर हाल में giloy आपको फ़ायदे ही फ़ायदे करेगा। अब आपको बताते हैं कि giloy का आप उपयोग कैसे कैसे कर सकते हैं, यानी कि आप giloy का यूज किस किस तरीके से कर सकते हैं जिससे आपको ये फ़ायदा ही फ़ायदा करे। दोस्तों, यदि आप इसका जूस बनाना चाहते हैं तो अब आपने क्या करना है, giloy के तने और पत्तियों को लेना है और इनको पीसकर इसका जूस बना लेना है। इसके जूस को आप दोस्तों 20 से 30 एम एल हर रोज़ लें, दो बार आप लें दिन में, जैसे सुबह ले सकते हैं या शाम को ले सकते हैं। और यदि इसका काढ़ा बनाना चाहते हैं तब आपने 20 एम एल लेना है दिन में, ये भी आप दो बार कर सकते हैं। अगर आप खाली पेट लेंगे तो आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट आएंगे। इसकी जड़ और तने को आप उबाल कर इसका काढ़ा बना सकते हैं। जैसे कि आपने एक गिलास पानी लिया और उसमें इसका तना और जड़ डाल लें और इस एक गिलास को आधा गिलास होने तक पकाएं, तब आपका काढ़ा रेडी हो जाएगा। और आपने इसका सेवन करना है दिन में दो बार, सुबह ले सकते हैं, शाम को ले सकते हैं, या फिर इसके बीजों का सेवन कर सकते हैं, यानी इसके फल का सेवन कर सकते हैं। मटर के बीज की तरह दिखने वाले इसके दो से चार फलों का सेवन किया जा सकता है।
इससे बहुत बढ़िया रिजल्ट आते हैं। दोस्तों, आप giloy का सेवन करके अपने हार्ट को मजबूत बना सकते हैं। Cholesterol की समस्या है आपको, उसको सही कर सकते हैं। घुटनों में ग्रीस कम हो गया है, उसको बढ़ा सकते हैं। या फिर आप अपने चेहरे पर बढ़ती उम्र के प्रभाव को कम करना चाहते हैं, तब भी आप इसका सेवन कर सकते हैं। जोड़ों के दर्द में भी आपको राहत दिलाएगा। तो किसी भी रूप में आप giloy का सेवन कर सकते हैं, आपको बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेंगे। तो दोस्तों, आप भी आज से ही giloy का अपनी डेली रूटीन में सेवन करना शुरू करें, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देते हैं। आपको दवाई वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप एक बार giloy का सेवन शुरू कर दें। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा यदि आप इसको हर रोज़ भी लेते हैं। वैसे आप हफ्ते में दो से तीन बार इसका काढ़ा या जूस ले सकते हैं, कुछ भी लें, दो से तीन बार हफ्ते में ज़रूर लें। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको आज की हमारी वीडियो? अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को SUBSCRIBE करें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेमेडी के साथ। तब तक धन्यवाद।